What is ADC in customs for pharmaceutical product clearance? ADC कौन होता है? Customs में ADC का मतलब होता है Assistant Drug Controller. जब Pharmaceutical products जैसे दवाइयां इंपोर्ट या एक्सपोर्ट होती हैं तो ADC उनकी Clearance के लिए जिम्मेदार होता है। ADC क्या करता है? वन, documents check. ADC यह सुनिश्चित करता है कि सभी ज़रूरी दस्तावेज जैसे ड्रग लाइसेंस, इंपोर्ट परमिट्स और क्वालिटी certificates सही और वैध हों। दो, inspection और Sampling. कभी-कभी ADC दवाइयों को फिजिकली चेक करता है और सैंपल लेता है ताकि देखा जा सके कि वे सभी स्टैंडर्ड्स और नियमों का पालन कर रही हैं। थ्री, Approval या Rejection. अगर सब कुछ ठीक हो तो ADC Clearance दे देता है, अगर नहीं तो रिजेक्ट कर देता है। चार, नियमों का पालन करना। ADC यह देखता है कि दवाइयां Drugs and Cosmetics Act और अन्य नियमों का पालन कर रही हैं या नहीं। ADC का काम महत्वपूर्ण है क्योंकि वह सुनिश्चित करता है कि जो दवाइयां इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रही हैं वे सुरक्षित और असली हों और public health के लिए सुरक्षित हों। Thank you so much. Please like and subscribe.